इस lecture में discuss करेंगे में गमपेरिजन बिडवीन लागरंजर्ण एन हमिल्टोनियन आई ये देखते हैं लागरंजर्ण एल फंक्शन होता है जनलाइस क्वाडिनेट का यानि कि पोजिशन का वेलोसिटी का एंद टाइम का X-I होता है position, X-board हता है velocity and T होता है time X-I, I equals 2 होता है 1-2 n वैसे अगर बात करते हैं Hamiltonian की Hamiltonian function होता है isation momentum and time का X-I होती है position P-I होता है momentum and T होता है time I is equals 2 होता है 1-2 n वैसे अगर बात करते हैं L होता है difference kinetic energy minus potential energy this is known as lagrangian capital L जबकि अगर बात करते हैं हैं मिल्टुनियन की तो एडिशन होता है काइनेटिक एनरजी प्लस के पोटेंशिल एनरजी यानि के एल होता है डिफरेंस काइनेटिक एनरजी और पोटेंशिल एनरजी का जबकि अगर बात करते हैं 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 मिल्टुनियन की तो एडिशन होता है क होता है जैसे हिस फोम में भी लिख सकते हैं जैसे बात करते है है लेेंगिननी की तही होता אני यह पर चो हिरो इसे रही अगर बात करते हैं हैमिल्टूनिएन की थी कुल लेगर ओस टो होता है माइनस की सबक्राइड है इधिक भी अगराद करते हैं इक्रiktion कि इक्राइशन आफ रवीक्रतूen alcohol है टोन यह विदिए ऒई भी माइन सबखम लेक्राइशन और यह कहला यह दोस्तों यही ते दोनों में comparison and relation, दोनों में relation होता है del L upon del XI, minus K del H upon del XI, जहां पर XI होता है generalized coordinate, H होता है Hamiltonian, L होता है Lagrangian, यही कहलाता है relation between L and H, thank you.